हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech campus Nawada में। आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे FoxPro में किसी टेबल में हम लोग ट्रेवर्स कर सकते हैं फ्रॉम टॉप टू बॉटम या फ्रॉम बॉटम टू टॉप या फिर किसी भी एक पर्टिकुलर पोजीशन तक। देखिए, मैंने ऑलरेडी एक टेबल बना के रखा है जिसका नाम डेमो है, तो मैं यूज़ डेमो से मैंने उस टेबल को एक्टिव कर लिया। जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस टेबल में मेरे पास टोटल 17 रिकॉर्ड्स हैं। तो अब अगर अभी आप लिस्ट करें तो ये जो 17 रिकॉर्ड्स हैं ये आपके कंप्यूटर या आपके स्क्रीन पर जो है ये सामने चले आ गए। लेकिन मुझे क्या करना है कि एक एक रिकॉर्ड को डिस्प्ले करना है या उस पर्टिकुलर रिकॉर्ड तक जाना है। जैसे मुझे जाना है पहले रिकॉर्ड पे, तो मैं लिखता हूँ Go Top. Go Top जैसे ही मैंने लिखा, मैं पहुंच गया पहले रिकॉर्ड पे। यहाँ रिकॉर्ड पॉइंटर जो है ये वन दिखा रहा है, वन ऑब्लिक सेवनटीन, जहाँ सेवनटीन का मतलब जो लास्ट वाला सेवनटीन है इसका मतलब है टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स, जबकि जो पहले वाला वन है वो आपका एक्टिव रिकॉर्ड पोजीशन है। अगर अभी आप डिस्प्ले करके देखेंगे तो आप पाएंगे कि देखिए ये पहला रिकॉर्ड आपके सामने है। तो ये हमारा जो है, जैसे से मैं बताऊंगा, मैं यहाँ पे लिखता जाऊंगा, ये Go Top command है जिससे हम लोग किसी भी एक्टिव टेबल के पहले रिकॉर्ड पर जा सकते हैं। अगर हम यहाँ लिखें Goto Top तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ आप लोगों को लगेगा तो हम लोग तो पहले से टॉप पे थे, कोई बात नहीं। अगर हम यहाँ लिख देते हैं Go Bottom, जैसे ही मैंने Go Bottom लिखा हम लोग पहुंच गए लास्ट रिकॉर्ड पर। आप डिस्प्ले करके देख लें, ये आपका सत्रहवां रिकॉर्ड यहाँ पे दिख रहा है। अगर आप यहाँ Goto Top करते हैं और उसके बाद आप डिस्प्ले करते हैं, देखिए आप पहले रिकॉर्ड पर पहुंच गए। इसी तरह से अगर आप Goto Bottom लिखते हैं और उसके बाद अगर आप डिस्प्ले करते हैं तो अगेन जो है आप पहुंच गए लास्ट रिकॉर्ड पे। ठीक है, चलिए मैं स्क्रीन को क्लियर कर देता हूं। तो हम लोगों ने सीखा Goto Top, फिर हम लोगों ने सीखा Go Bottom और उसी तरह से Goto Bottom. अब अगर किसी पर्टिकुलर पोजीशन पे हमको जाना है, अगर आप सपोज कि आप लिखते हैं ऐसे वन इंटर, तो भी आप पहले रिकॉर्ड पे पहुंच गए। अगर आप लिखते हैं टेन तो आप दसवें रिकॉर्ड पर पहुंच जाते हैं। यहां पे आपको ध्यान ये रखना है कि आपको मिनिमम वैल्यू जो देना है वो वन देना है और मैक्सिमम वैल्यू जो होगा यहाँ पे इनका, वो जो टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स होगा वो होगा। जैसे यहाँ पे सत्रह रिकॉर्ड्स है मेरे डेटाबेस फाइल में, एक्टिव डेटाबेस फाइल में, तो मैं सेवनटीन तक दे सकता हूँ। लेकिन अगर मैं एटीन देता हूँ तो रिकॉर्ड तो है ही नहीं ना, तो यह देखिए आउट ऑफ रेंज बता रहा है। मतलब ये है कि आप किसी न्यूमेरिक वैल्यू को n, जहां पे n का वैल्यू जो है मैं लिख दे रहा हूं, it must be greater than zero and less than और इक्वल टू टोटल रिकॉर्ड्स। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आप लोगों को याद रखना है कि एन का वैल्यू यहाँ पे ऐसा कुछ हो सकता है। अगर अभी ये तो आप ऐसे कोई भी पर्टिकुलर रिकॉर्ड पे जा सकते हैं, जैसे मुझे नौवें रिकॉर्ड पे जाना है, मैंने नाइन लिख के इंटर प्रेस किया, मैं नौ नौवें रिकॉर्ड पे पहुंच गया। अगर मैं यहाँ लिखूं गो और अगर मैं टू लिखूं, ये भी काम कर रहा है, गो फाइव, देखिए ये भी काम कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे गो टू वन लिखूं तो आप देखेंगे ये भी आपका काम कर रहा है। अगर मैं गो टू सेवन लिखूं तो आप देख रहे होंगे ये भी आपका काम कर रहा है। मतलब कि आपके पास गो के बाद भी आप एन, जहां पे एन का वैल्यू फिर वही होगा, और या फिर आप गो टू के बाद भी आप एन एक नंबर दे सकते हैं। ये सारा जो कमांड है ये रिकॉर्ड में जो एक्टिव टेबल आपका होगा उसमें आपको ट्रेवर्सल के लिए ये कमांड देता है। तो अब जो है सपोज कि अगर मैं चला गया पहले रिकॉर्ड पे, अब एक कमांड है Skip. जैसे अभी मैं पहले रिकॉर्ड पे बाय डिफॉल्ट ये क्या करता है ना skip command कि एक रिकॉर्ड आपको आगे भेजता है। जैसे अभी मैंने Skip लिखा और मैं अभी पहले रिकॉर्ड पर हूं तो मैं चला जाऊंगा दूसरे रिकॉर्ड पे। देखिए ये आपका दूसरा आ गया। अगर मैं Skip फिर करूं तो रिकॉर्ड पॉइंटर पहुंच गया तीसरे पे, फिर Skip करूं तो ये पहुंच गया चौथे पे। लेकिन अगर आपको एक रिकॉर्ड आगे नहीं जाना है तो Skip के बाद आप प्लस और जितने रिकॉर्ड आगे जाना है, जैसे दो रिकॉर्ड आगे जाना है मतलब चार से छः पे आप पहुंच गए। अगर आप चाहते हैं कि नहीं भाई मैं तो तीन रिकॉर्ड आगे जाना चाहता हूं तो छः से आप नौ पे पहुंच जाएंगे। Skip, यहाँ पे आप लिखेंगे Skip प्लस थ्री और उसके बाद तो आप जो है नौवें पहुंच गए। इसी तरह से अभी आप नौवें पे हैं, अगर आप लिखते हैं Skip प्लस फोर या प्लस फाइव तो आप फोर्टीन्थ रिकॉर्ड पर पहुंच जाएंगे। देखिए ये आपका आउटपुट पे साफ दिख रहा है। अगर आप Skip में माइनस वन करते हैं तो आप फोर्टीन्थ पे थे, एक पहले पहुंच जाएंगे। मतलब Skip में अगर Skip के बाद आप निगेटिव एन का वैल्यू देते हैं तो जितना वैल्यू है उतना रिकॉर्ड पीछे आप जाएंगे। जैसे अभी मैं थर्टीन्थ रिकॉर्ड पे हूं और मैंने दिया Skip माइनस थ्री तो मैं पहुंच जाऊंगा तीन रिकॉर्ड पीछे, मतलब टेंथ रिकॉर्ड पे। ठीक है, तो आपके पास फिर एक तीन कमांड आपका आ गया, एक Skip, एक Skip के साथ प्लस एन और एक Skip के साथ माइनस एन। तो ये इतने रिकॉर्ड्स आप, इतने कमांड्स आपके पास हैं रिकॉर्ड ट्रेवर्सल के लिए जिनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं अपने एक्टिव डेटाबेस फाइल में जो रिकॉर्ड्स आपने रखा है उसमें आप किसी पर्टिकुलर रिकॉर्ड पे पहुंचने के लिए। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, बेल बटन हिट कर देंगे ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुंचे। Thanks, thanks a lot.